दोस्तों अक्सर हमें कभी भी कहीं जाना होता है इमरजेंसी में, तो बहुत बार हम क्या करते हैं, कैब बुक कर लेते हैं, यानी कि हम ओला उबर का यूज़ करते हैं। और उस कंडीशन में अगर आपको अकेले जाना है तो यार आपको बहुत ज़्यादा किराया देना पड़ता है। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे आप अपने फ़ोन से आसानी से बाइक को बुक करके और बहुत कम पैसे में ट्रैवल कर सकते हैं बहुत ईजी तरीके से। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करना, और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो जल्दी से कर लो और बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर देना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको हमेशा नॉलेजफुल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं और आप सभी दोस्तों को अपडेट करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने फ़ोन पर और आपको कैसे रैपीडो बाइक को बुक करना है बहुत इजी तरीके से, चलिए सीख लेते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल फ़ोन पर जो है रैपीडो application को डाउनलोड करना है और इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि वहां से अगर आप डाउनलोड करोगे तो आपको वहां पर कैशबैक में मिल जाएगा, जिससे कि आप अपनी ride को फ्री में कर सकते हैं। जब आप दोस्तों इस application को पहली बार ओपन करेंगे तो कुछ परमिशन आपको देनी होगी, इसको अलाउ करना होगा और जैसे आप अलाउ करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको यहाँ पर लोकेशन का परमिशन देना है और यहाँ पर देखिएगा उसके बाद आपके सामने application ओपन होकर आ जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी भाषा को सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी लैंग्वेज है, हिंदी, इंग्लिश या फिर आपकी कन्नड़ा, तेलुगु या तमिल, यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज मिलती है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना होगा और जैसे आप नेक्स्ट करेंगे यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है और नीचे इसको वेरीफाई करना है। वेरीफाई करते दोस्तों अब आपके फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, ऑटोमेटिकली इसको जो है डिटेक्ट कर लेगा और वेरीफाई कर लेगा। और जैसे ही यहाँ पर आपका ओटीपी वेरीफाई कर लेता है, अब दोस्तों हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। अब आपको सबसे पहले अपनी ईमेल आईडी को सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी ईमेल आईडी है। चलिए हम यहाँ पर अपना ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको यहाँ से आपको कैलेंडर मिलेगा, बस आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ का ईयर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले जो है इस तरीके से यहाँ पर जो है अपना इस तरीके से डेट ऑफ बर्थ और मंथ सेलेक्ट करना है, ओके करना है। और जैसे सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आपको एक चीज़ याद रखना है, यहाँ पर आपको दिखेगा हैव ए रेफरल कोड, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे वहां पर तो यहाँ पर आपको एक रेफरल कोड डालना है जो कि रहेगा C H six two one zero nine capital में। और यहाँ पर आप देख पाएंगे आपको ये वाला रेफरल कोड यहाँ पर जो है डालना होगा जो मैंने आपको दिया है। उसके बाद अगर आप मेल हो तो मेल सेलेक्ट करेंगे, फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया। उसके बाद नीचे से आप इसको नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है दोस्तों सबसे पहले कि यहाँ पर ये आपकी लोकेशन है जो कि यहाँ पर आपको दिखेगा।
और यहाँ पर देखिएगा जो भी आ, आपके आसपास में बाइक राइडर हैं जो आपको लेने के लिए आएंगे, यहाँ पर आपको नज़र आएंगे। देखिए ये बाइक वाले हैं जो आपको लेने के लिए आएंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका एड्रेस दिखेगा आपको, यानी कि आपका जो भी एड्रेस है पिकअप एड्रेस यहाँ पर दिखेगा, जहाँ से आप जाओगे ये ऑटोमेटिकली मैप से उठा लेगा। अगर आप चाहते हो कि आपका एड्रेस कोई और है तो आप यहाँ पर दूसरा एड्रेस अपना डाल सकते हैं। बस आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च करना है। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर जो है दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर मैं इसमें इस तरीके से मैं एड्रेस को फिल करता हूँ और जैसे मैं यहाँ पर सर्च करूँगा गूगल यहाँ पर ऑटोमेटिकली दिखा देगा, यहाँ पर आ जाएगा। तो मैं यहाँ से इस तरीके से लोकेशन को ले सकता हूँ। और जैसे मैं यहाँ से पिकअप लोकेशन है जहाँ से, यानी कि जहाँ से आप जाओगे, यहाँ पर मैंने चेंज कर लिया पिकअप लोकेशन फ़िलहाल। और यहाँ पर देखिएगा अब कहाँ से और कहाँ जाना है, जहाँ आपको जाना है यहाँ पर आपको इंटर डेजिग्नेशन पर क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे, अब दोस्तों आपको जहां पर भी जाना है आप यहां पर जो है लोकेशन यहां पर इस तरीके से हम जो है अपना लोकेशन को यहां पर डाल देते हैं। अब दोस्तों जब भी आप यहां पर लोकेशन को सेलेक्ट करेंगे, यहां पर देखिएगा ध्यान से कि इस तरीके से आपको दिखेगा। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख पाएंगे जो भी ride आप बुक करना चाहते हैं उसका आपको यहाँ पर किराया दिख जाएगा। और यहाँ पर ध्यान से देखिएगा दोस्तों कि यहाँ पर आपको पचास रुपये आपका किराया है, लेकिन आपसे तीस रुपये लिया जा रहा है क्योंकि आपको डिस्काउंट मिल चुका है और रेफरल का यही यूज़ है और यही आपको बेनिफिट मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर आपको इस तरीके से किराया दिखेगा और जैसे आप किराया दिखेगा उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पर जो है कूपन कोड भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास कूपन कोड नहीं है तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं रैपीडो कूपन कोड, तो आपको बहुत सारी वेबसाइट पर कूपन कोड मिल जाएगा और उससे आपको ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। आप यहाँ पर कैश देना चाहते हो या फिर आप वॉलेट से जो है पेमेंट करना चाहते हो, चाहे तो आप यहाँ पर रैपीडो वॉलेट पर भी पैसा को ऐड कर सकते हैं और चाहे तो आप पेटीएम को लिंक कर सकते हैं, यहाँ पर लिंक कर सकते हैं इजीली, फ्री रिचार्ज हो गया और भी यहाँ पर आपको वॉलेट मिल जाते हैं। बस आपको लिंक पर क्लिक करना है, मोबाइल नंबर डालना है और आपका जो है पेटीएम से लिंक हो जाएगा और आपका पेमेंट भी वहां से ही हो जाएगा। फिलहाल हमें दोस्तों यहाँ पर कैश देना है तो हम कैश ही रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखिएगा रिक्वेस्ट रैपीडो, तो हम इसमें रिक्वेस्ट डालेंगे और जैसे यहाँ पर रिक्वेस्ट डालेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा ध्यान से कि यहाँ पर दिखा रहा है fetching all captain near you, यानी कि अभी यहाँ पर सर्च कर रहा है सिस्टम कि जो भी आपके आसपास में कैप्टन है, खाली है बाइक वाला, तो वहां पर ऑटोमेटिकली उसके पास जाएगा ride आपका और जो भी आपके आसपास जो राइडर होगा वो आपके पास तुरंत आ जाएगा जल्दी से जल्दी। तो यहाँ पर थोड़ा सा हो सकता है आपको टाइम लगे और हो सकता है पंद्रह बीस पच्चीस तीस सेकंड भी लग जाए, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपके आसपास में कितने ज़्यादा कैप्टन है। अभी दोस्तों आप देख पाएंगे यहाँ पर दीपक कुमार नाम आ चुका है कैप्टन का, जो भी हमारे पास आने वाला है, और यहाँ पर उसका गाड़ी नंबर भी आ चुका है, बाइक नंबर। और यहाँ पर जब भी वो आपके पास आएगा तो आपको उसको ये ओटीपी देना होगा। जब भी वो आपसे ओटीपी मांगता है तो आपको ये देना होगा। और दोस्तों यहाँ पर देखिएगा जो भी हमारा कैप्टन है अभी यहाँ पर है, अभी हमारी लोकेशन पे आएगा, ये हमारी लोकेशन है, यहाँ पर आएगा। तो अगर यहाँ पर देखिएगा दोस्तों उसके साथ साथ में आप इसको नीचे करेंगे स्क्रॉल डाउन, तो यहाँ पर आप चाहे तो बाद में अपना जो है लोकेशन को चेंज भी कर सकते हैं, पिकअप और ड्रॉप लोकेशन, यानी कि जहाँ से आपको जाना है और जहाँ पर जाना है।
यहाँ पर जा सकते हैं। अगर आप कैप्टन को फ़ोन करना चाहते हैं तो आपको नीचे एक डायलिंग का एक बटन दिखेगा, आपको क्लिक करना है, कॉल करना है। चाहे तो आप यहाँ पर मैसेज के थ्रू भी यहाँ पर जो है उनको बता सकते हैं कि भैया आप कहाँ पर हो, चाहे तो आप डायरेक्टली उनको कॉल कर सकते हैं। कॉल करेंगे और उनके पास इस तरह से कॉल चला जाएगा। और फिलहाल दोस्तों यहाँ पर देखिएगा अभी हमें कॉल नहीं करना है तो फिलहाल वो हमारे लोकेशन पर आ जाएगा। यहाँ पर देखिएगा वो आ रहा है। तो अगर आप चाहो तो इसको कैंसिल भी कर सकते हो और यहाँ पर उसका रिकॉर्ड भी चेक कर सकते हो कि वो राइडर जो भी है वो सही है नहीं है। यहाँ पर उसको रेटिंग कितना मिला हुआ है और कितने उसने अब तक ट्रिप कंप्लीट कर लिया है और कितने साल से वो रैपीडो में काम कर रहा है, आप यहाँ पर उसका रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं। और अगर आपको कैंसिल करना है तो आप नीचे से इसको कैंसिल कर सकते हैं। चलिए मैं आपको कैंसिल करके दिखाता हूँ। कैंसिल करेंगे, कोई भी रीज़न आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं कैंसिल, और यहाँ पर जो है कैंसिल ride पर क्लिक करेंगे और जैसे आप यहाँ पर कैंसिल ride पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपकी जो है ride कैंसिल हो जाएगी। दोस्तों हमारी ride यहाँ पर कैंसिल हो चुकी है। और दोस्तों अगर आप चाहो तो यहाँ पर और भी डिटेल्स जान सकते हो। यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हैं ऊपर थ्री लाइन पर, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शन दिखते हैं, जैसा आपका मोबाइल नंबर, साथ-साथ में आपने कितनी ride कंप्लीट कर ली है, और यहाँ पर अपने दोस्तों को भी इन्वाइट कर सकते हैं और आपको वहाँ पर जो है रेफरल का भी बेनिफिट मिलेगा। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से दोस्तों रैपीडो application का यूज़ करके आसानी से बाइक से ट्रैवल कर सकते हैं।
आई होप दोस्तों आप रैपिडो बाइक को बुक करना सीख गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। अगर दोस्तों कोई सवाल है, क्वेश्चन है, कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट कर देना। अगर चाहते हो कि जल्दी से आपका दोस्त आपको जल्दी से रिप्लाई कर दे तो फेसबुक इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर देना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखो, खुश रहो, स्वस्थ रहो और मस्त रहो। So thank you, bye bye दोस्तों।